Very very good evening to all of you dear student. आज की क्लास में हम रिवेन्यू टॉपिक को कवर करेंगे। तो रिवेन्यू टॉपिक को क्वेश्चंस को करने से पहले आप रिवेन्यू से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को आप पहले आप समझ लीजिएगा। चलिए, आज का हमारा टॉपिक क्या है बच्चे? रिवेन्यू। बच्चे रिवेन्यू क्या होता है बेसिकली? एक साधारण सा एग्जांपल लेता हूं मैं कि आपने सुबह दुकान खोला और आपके पास में बिक्री स्टार्ट हुई और शाम को जब आप शटर डाउन कर रहे हो तो सुबह से लेकर शाम तक जो पैसा आपके हाथ में आया वो आपका रिवेन्यू है। बच्चे प्रॉफिट नहीं है वो। आप एक बात समझिएगा कि आप एक दुकानदार हैं और आपने पांच रुपए में पार्ले जी बेच दिया और कस्टमर ने आपको पांच रुपए दे दिए, तो पांच रुपए आपकी रिवेन्यू है, बट वो आपका प्रॉफिट नहीं है, क्योंकि उस पार्ले जी को भी आपने पीछे से खरीद के लाया था तो उसमें आपने साढ़े चार रुपए आपने पीछे पे करा हुआ है, तो आपकी कॉस्ट वहां पे साढ़े चार है, रिवेन्यू आपकी पांच है और प्रॉफिट आपका पचास पैसा है। तो रिवेन्यू अलग चीज होती है और प्रॉफिट एक अलग चीज होता है। पहले इस बात को आप क्लियर रखिएगा। तो रिवेन्यू कैसे आता है, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए कि पांच रुपए प्राइस है, प्राइस का मतलब होता है एक यूनिट की वैल्यू, और क्वांटिटी आपने दस बेच दी, तो आपके पास में कितने पैसे आएंगे? तो आपके पास में आएंगे पचास रुपए। तो ये आपके पास में प्राइस इंटू क्वांटिटी क्या हो जाएगा आपके पास में? रिवेन्यू। क्लियर है बच्चे? तो रिवेन्यू का आपका सिंपल सा एक फॉर्मूला है, price into quantity equals to revenue. इस फॉर्मूले का ध्यान रखना, इसके ऊपर हम जो है क्वेश्चंस को लेकर के चलेंगे। This one, ये। अब बच्चे बेसिकली रिवेन्यू अगर आप बात करें तो दो तरीके की मार्केट होती है हमारे पास में, एक मोनोपोली मार्केट होती है, एक परफेक्ट कंपटीशन मार्केट होती है। दो तरीके की बाजार, दो तरीके की मार्केट होती है। एक बस सिंपल सा इसका मतलब समझिए, इतना ही समझिए जितना आपके मैथ्स में यूज होगा। तो अगर मैं मार्केट की बात कर रहा हूं, चलिए अब पहले रिवेन्यू की बात कर रहे हैं तो दोनों की बात कर लेते हैं। ये समझ में आपको आया? अगर हम यहां पर मार्केट की बात कर रहे हैं तो मार्केट बेसिकली दो तरीके की होती है। एक आपको देखने को मिलेगा perfect competition market, perfect competition market, और आप एक मार्केट देखेंगे तो आपको एक देखने को मिलता है आपका, एक आपका परफेक्ट कंपटीशन मार्केट हो गया और एक आपका अदर मार्केट। अब अदर मार्केट को किसी भी नाम से बोलेगा वो आपको, लाइक आपका, आपको बोल सकता है वो मोनोपोली, क्लियर ना? मोनोपोलिस्टिक, कुछ भी आपका नाम हो सकता है वो। तो दो तरीके की मार्केट आपके पास में होती है। तो इसमें क्या रहता है कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर आप जितनी मर्जी यूनिट्स, बेसिकली इसमें एक होमोजीनियस प्रोडक्ट बिकता है, एक जैसे प्रोडक्ट बिकेंगे, उसमें कोई वो कलर में, क्वालिटी में, वेट में, टेस्ट में, प्राइस में, सब में सेम रहेंगे। इसे कहते हैं हम होमोजीनियस प्रोडक्ट। फॉर एग्जांपल, अगर आप पेप्सी आप दिल्ली से पिए, पेप्सी आप अपने गांव से जाकर के पिए, पेप्सी आप किसी दूसरे शहर में जाकर के पिए, तो आपको सब जगह सेम वेट मिलेगा, सेम कलर मिलेगा, सेम टेस्ट मिलेगा, सेम वेट मिलेगा, सब कुछ सेम मिलेगा आपको, और प्राइस भी आपका सेम रहेगा। और अगर आप दुकानदार से पेप्सी लेने जा रहे हैं और उससे कहते हैं कि मुझे दो की पाँच पेप्सी चाहिए, थोड़ा पैसा कम लगा लो, तो यहाँ पर वो पैसा भी कम नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे, इस चीज़ को आप ऑब्जर्व करिए कि इसकी प्राइस फिक्स रहती है। अगर मैं प्राइस की बात कर रहा हूँ बच्चे, तो प्राइस क्या देखने को मिलेगा आपको? प्राइस बेसिकली फिक्स रहती है। लाइक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि दस रुपये प्राइस है, दस रुपये प्राइस है, दस रुपये प्राइस है। अब चाहे क्वांटिटी आप बच्चे एक लें, दो लें या तीन लें, प्राइस ही रहने वाला है। तो जो टोटल रिवेन्यू आपके पास में प्राइस इंटू क्वांटिटी आता है दस रुपये, यहाँ पर आपके पास में बीस रुपये और यहाँ पर तीस रुपये। और आपका मार्जिनल रिवेन्यू क्या होता है बच्चे, कि एक एडिशनल यूनिट को सेल करने से आपके रिवेन्यू में जो इंक्रीमेंट होता है और आपके पास में दस रुपये हुआ, ठीक है। Change in T R is M R, एक एडिशनल यूनिट के लिए change in T R is M R, इसे हम मार्जिनल रिवेन्यू कहते हैं। और हमारा एवरेज रिवेन्यू क्या होता है बच्चे? एवरेज रिवेन्यू की अगर हम बात करें तो जितना आपके पास में पैसा आया और जितनी क्वांटिटी पर आया तो उस क्वांटिटी पे डिवाइड कर दे तो ईच क्वांटिटी पे कितने रुपए आपके पास में आ रहे हैं। ईच क्वांटिटी पे बीस रुपए आए दो क्वांटिटी पे, तो ईच पे कितने हैं दस रुपए, ईच पे कितने हैं दस रुपए। तो यहाँ पर आप इस बात को ऑब्जर्व करेंगे परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर बच्चे कि आप अपने प्राइस को देखिए, आप अपने एम आर को देखिए और आप अपने ए आर को देखिए, तीनों क्या मिलता है आपको, तीनों ही यहाँ पर आपको सेम सिमिलर देखने को मिलते हैं। क्यों? जब प्राइस फिक्स है तो हर नेक्स्ट यूनिट से आपको उतना ही पैसा मिलेगा। जब प्राइस फिक्स है तो भैया जब सभी कम्युनिटी को उतने ही पैसे में आपने लिया है तो सबका एवरेज उतना ही निकल करके आएगा। अगर आपकी क्लास में सबकी उम्र पंद्रह पंद्रह साल है तो एवरेज भी पंद्रह ही तो आएगा। बात समझे नहीं समझे? तो सब सबका प्राइस ही फिक्स है तो फिर आपके पास में हमेशा ये बात ध्यान रखना, एवरेज तो प्राइस के इक्वल हमेशा रहता है। लेकिन परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में मार्जिनल भी प्राइस के इक्वल होता है। यहाँ ज्यादा यूनिट को बेच रहे हैं तो प्राइस कम नहीं हो रहा है। क्लियर है बच्चे? तो change in T R is M R. और आपका टी ए आर कैसे होता है, तो कुछ फॉर्मूला यहाँ पर आपके जो है वो क्रिएट हो रहे हैं, उसको भी लिखना बड़ा जरूरी है कि आपके पास में एक फॉर्मूला आपको क्या मिला, आपके पास में एम आर का।
तो एम आर इकोनॉमिक्स के देखें तो change in T R divided by change in quantity. एक आपको फॉर्मूला मिला ए आर का। ए आर का फॉर्मूला क्या मिला आपको? T R divided by quantity. Clear है? और एक फॉर्मूला आपके सामने किसका मिला? रेवेन्यू का। तो वो सब चीजें तो आपके सामने है। तो थोड़ा सा कंसेप्ट आपका पिछला वाला बन जाएगा अगर बच्चे, तो आप बहुत बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। थोड़ा इकोनॉमिक्स थोड़ा सा आप सबको आता ही है, आप लोगों इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, लेकिन फिर भी जब टर्म यूज हो रहे हैं तो मेरा काम है आपको बताने का और मैं ये मान के चलने का कि आपको नहीं आता है। हाँ जी, अब अदर मार्केट या मोनोपोली मार्केट में क्या देखने को मिलता है, तो यहां पर भी अगर मैं बात करूं तो यहां पर अगर बात करते हैं बच्चे प्राइस की, प्राइस एंड क्वांटिटी, तो प्राइस दस रुपए है, क्वांटिटी मैं इसकी दस यूनिट ले रहा हूं। प्राइस, अब क्वांटिटी अगर मैं, चलिए क्वांटिटी पहले एक यूनिट लेता हूं। क्वांटिटी अगर मैं बढ़ाता हूं अदर मार्केट में तो देखिएगा प्राइस क्या होता है, प्राइस डाउन हो जाता है। क्वांटिटी बढ़ाता हूं तो प्राइस क्या होगा, प्राइस जो है मेरा डाउन होगा। तो यहां पर आपका जो टी आर है वो आपका दस आया, टी आर आपका सोलह आया और टी आर आपके पास में अट्ठारह आया। तो आप इस चीज को देखिएगा जरा एम आर को, एम आर के बारे में कि चेंज कितना आ रहा है टी आर में, छह चेंज कितना आ रहा है आपके पास में, दो। क्लियर है बच्चे? तो आप देख रहे हैं कि यहां पर आपके पास में प्राइस आपका एम आर धीरे धीरे क्या होता है, आपका फॉल होने लग जाता है। और ए आर का तो फॉर्मूला आपके पास में वही रहने वाला है, T R divided by quantity, T R divided by quantity, T R divided by quantity. तो एम आर और ए आर दोनों का नेचर कैसा रहता है, डिमिनिशिंग नेचर रहता है इसमें। क्लियर है बच्चे कि जैसे जैसे आप आउटपुट यहां पर आपका बढ़ेगा वैसे वैसे आपका एम आर और ए आर क्या होगा, फॉल होगा। क्लियर है बात समझिए? इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिएगा अभी आप, अभी आप business mathematics के नजरिए से हम नहीं देख रहे हैं इसको। अब आइए इसको business mathematics के नजरिए से देखते हैं। थोड़ा सा आपको समझ में आ गया रेवेन्यू क्या होता है, मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है, एवरेज रेवेन्यू क्या होता है और आपके पास में परफेक्ट कंपटीशन और अदर मार्केट क्या रहता है। हाँ जी बच्चे, अब एक क्वेश्चन आपके सामने है कि the demand function of a product is given by P equals to, हमारे पास में डिमांड फंक्शन है P equals to, P represent कर रहा है प्राइस को, 200, P की वैल्यू क्या है, प्राइस की वैल्यू ये है आपके पास में, price equals to 200 minus five x. यहां पर x बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करता है, x जो है वो क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करता है। किसको रिप्रेजेंट करता है, क्वांटिटी को। इस बात का बस ध्यान रखना। क्लियर है? Where P is the price per unit and X is the quantity demanded. तो पर यूनिट प्राइस क्या है, P है। क्लियर है बच्चे? और X क्या है, क्वांटिटी डिमांडेड है। फाइंड एम आर। तो बच्चे एम आर तो बाद में आएगा, देखिएगा हम जिसका मार्जिनल लेते हैं पिछले की तरह ही, हम जिसका मार्जिनल कैलकुलेट करते हैं जिस चीज का, यहां पर मार्जिनल रिवेन्यू, तो मार्जिनल किसका कैलकुलेट कर रहे हैं? रिवेन्यू का। कौन सा revenue? Average revenue, total revenue. जब, जब चीजें क्लियर नहीं हो तो मतलब टोटल रिवेन्यू। तो हमें मार्जिन निकालना है किसका? टोटल रिवेन्यू का। तो जिसका हम मार्जिन निकालते हैं उसका हमें डेरिवेटिव लेना पड़ता है। तो बेसिकली मार्जिनल रिवेन्यू मतलब कि मार्जिनल निकालना है टोटल रिवेन्यू का, और टोटल रिवेन्यू का मार्जिनल रिवेन्यू कैसे निकलता है? इसका मार्जिन उसका डेरिवेटिव लेना पड़ता है। तो मुझे सबसे पहले रिक्वायरमेंट क्या है? टी आर का। टी आर के फॉर्मूला क्या होता है? Price into quantity. Clear है बच्चे? तो यहाँ पर मैं टी आर अपना निकालूंगा तो मेरे पास में प्राइस ऑफ पर यूनिट क्या है? प्राइस ऑफ पर यूनिट मेरे पास में two hundred minus five x है पर यूनिट प्राइस। क्लियर है? ये प्राइस हो गया। और मेरे पास में क्वांटिटी क्या है? कुल कितनी क्वांटिटी ले रहा हूं मैं? टोटल मैं एक्स यूनिट ले रहा हूं। तो ये मेरे पास में टोटल है, ये प्राइस पर यूनिट और एक्स मेरे पास में ये रहा। तो टी आर मेरे पास में क्या आ जाएगा बच्चे? टी आर मेरे पास में आ जाएगा two hundred x minus five x square. अब मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए बच्चे एम आर। तो एम आर के लिए मैं क्या स्ट्रक्चर अप्लाई करूंगा? एम आर के लिए मैं क्या करने वाला हूं? M R equals to, M R equals to, मैं यहां पे डेरिवेटिव लूंगा डी अपॉन डी एक्स, किसका? टी आर का, जो कि आपको बहुत अच्छे तरीके से ये बात समझ में आपको आ भी गई है कि आप किस तरीके से लेंगे। M R equals to D upon D x. अब आपके पास में टी आर क्या है बच्चे? टी आर आपके पास में है two hundred x minus five x square. Solve करेंगे आप यहां पर एम आर इक्वल्स टू, तो आप इसको अगर सॉल्व करते हैं तो आपके पास में क्या रहता है ये डेरिवेटिव, तो ये आपके पास में टू हंड्रेड हो गया, क्लियर है, और आपके पास में माइनस टेन एक्स हो गया आपके पास में। अब सॉल्व करेंगे इसको आप, तो बेसिकली आपके पास में ये एम आर आपका फाइनल आपका आंसर है एम आर। और आपसे पूछ ही क्या रहा था, आपसे एम आर पूछ रहा था, तो आपको ये समझ में आ गया। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे तरीके से चीजें क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, जरा इस क्वेश्चन को देखें आप थोड़ा सा ये, हम्म, देखिए, find the marginal revenue function for a monopolistic, uh, confronted with the demand function is x equals to this. तो आपके पास में, uh, इसका आप निकालेंगे तो आपके पास में कुछ फर्क नहीं पड़ता, मार्केट क्या है, करने का तरीका वही रहेगा। तो आपके पास में मार्जिनल रिवेन्यू निकालना है, तो मार्जिनल रिवेन्यू कैसे निकालेंगे आप? डेरिवेटिव लेंगे किसका, डी अपॉन डी एक्स, किसका लेंगे आप डेरिवेटिव? आप टोटल रिवेन्यू का लेंगे। अब सवाल ये कि टोटल रिवेन्यू कैसे निकालेंगे आप? तो टोटल रिवेन्यू के लिए आपके पास में क्या चाहिए? प्राइस इनटू क्वांटिटी चाहिए। तो टोटल रिवेन्यू, तो प्राइस आप निकालेंगे कैसे? इसमें आपके पास में क्या गिवन है? X equals to ten minus two P.
अब आप प्राइस कैसे निकालेंगे कि आपके पास में x minus ten equals to minus two P, ये माइनस कर दिया। अब माइनस का साइन यहाँ पर आएगा तो क्या हो जाएगा, ये minus x plus ten equals to two P and P equals to क्या हो जाएगा आपके पास में, minus x plus ten by two and P equals to क्या हो गया आपके पास में, minus x by two and plus five. This क्या है आपका प्राइस। तो बस टी आर आप निकालते हैं अगर यहाँ पर, तो T R equals to price into quantity. तो प्राइस क्या है, minus x by two plus five और इनटू क्वांटिटी। तो क्वांटिटी ऑलवेज आपका जो वेरिएबल यूज हो रहा है वही यूज होगा, लाइक एक्स इसमें रहेगा। तो सॉल्व करेंगे तो टी आर इक्वल्स टू क्या रहेगा आपके पास में, minus x square upon two plus five x. अब अगर आप डेरिवेटिव लेते हैं इसका, क्योंकि आप क्या निकालने जा रहे हैं, मार्जिनल रिवेन्यू, तो marginal revenue equals to D upon D x, derivative किसका, minus x square upon two plus five x का। आगे आप सॉल्व करेंगे तो मार्जिनल रिवेन्यू इक्वल्स टू, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, minus two x upon two plus five. Solve करेंगे तो एम आर इक्वल्स टू क्या आ गया, माइनस एक्स प्लस फाइव, मतलब क्या हुआ, फाइव माइनस एक्स। क्लियर है बच्चे, समझ गए? तो फाइव माइनस एक्स, तो यहाँ पर इसका क्या हो गया, मार्जिनल रिवेन्यू हो गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको रिवेन्यू का टॉपिक समझ में आ रहा होगा। और कैलकुलस एक आसान टॉपिक है, कम टाइम लेता है, जल्दी होता है, करेक्ट आंसर आता है। बाकी जो आपका मैट्रिक्स है, आपके पास में जो बाकी टॉपिक था, मैट्रिक्स से आसान ही मैं मानता हूँ इसको। इसको जो है आप मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस से भी आप आसान मान सकते हैं, कोई दिक्कत इस पर नहीं है, जल्दी सॉल्व होता है बाकी क्वेश्चनों से कंपेटेबली। और पेपर में ज़्यादा ये आता है तो आपके लिए एक एडवांटेज होना चाहिए, डिसएडवांटेज नहीं होना चाहिए। अब ये कुछ क्वेश्चन है, इसका आप आंसर करें जैसे आपने कोस्ट में आंसर करा था, तो आपको मैं कुछ समय दे रहा हूं, पहले आप करें इसको। देखो आप करेंगे पहले या फिर मैं सॉल्व करवाना शुरू करूं बच्चे? देखिए द एवरेज रिवेन्यू, सबसे पहले हमें क्या निकालना है, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मैं बता रहा हूं, एवरेज रिवेन्यू। तो एवरेज रिवेन्यू क्या होगा हमारे पास में, ए आर। बेसिकली फार्मूला क्या दिया मैंने, टी आर अपॉन क्वांटिटी। अगर आप पीछे देखेंगे तो यही फार्मूला दिया मैंने। टी आर की रिक्वायरमेंट है मुझे, तो मेरा टी आर क्या होगा, ये तो मेरे पास में क्या है, x equals to the total revenue received from the sales of x units of a product is given by this one. Total revenue ये है मेरे पास, रिवेन्यू फंक्शन है। तो एवरेज रिवेन्यू कैसे निकालूंगा मैं, जो मेरे पास रिवेन्यू फंक्शन है इसको डिवाइड बाय क्या कर दूंगा मैं, एक्स से।
अब रिवेन्यू फंक्शन क्या है मेरे पास में, twenty x minus x square by two divided by क्या करूँगा बच्चे मैं, एक्स। तो मतलब ये हुआ इसका बच्चे कि ये भी एक्स से डिवाइड होगा, ये भी एक्स से डिवाइड होगा, ये एक्स से डिवाइड होगा तो क्या बचेगा सिर्फ ट्वेंटी, और ये एक्स से डिवाइड होगा तो क्या बचेगा सिर्फ एक्स बाय टू। ये एवरेज रेवेन्यू हो गया। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, सेकंड क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि आप क्या निकालें, आप निकालें मार्जिनल रेवेन्यू। क्लियर है बच्चे? तो मार्जिनल रेवेन्यू क्या होता है basically, derivative of D upon D x, किसका, टोटल रिवेन्यू का। तो आप सॉल्व करेंगे या marginal revenue equals to D upon D x. तो टोटल रेवेन्यू फंक्शन क्या है हमारे पास में, हमारे पास में है twenty x minus x square by two, this one. Marginal revenue equals to solve अगर हम करते हैं तो इसका डेरिवेटिव ट्वेंटी हो जाएगा और इसका हमारे पास में ये टू नीचे आएगा तो कट जाएगा तो माइनस का एक्स ही रहेगा, तो ट्वेंटी माइनस एक्स। इसलिए मैंने पहले differentiation करना सिखा दिया था ताकि आगे हमारा ध्यान एप्लीकेशन पे हो ना कि कैलकुलेशन पर हो कि सर ये डेरिवेटिव कैसे लिया, ये सवाल नहीं होना चाहिए आगे। इसलिए मैंने पीछे ही चार पाँच सात क्लास जो भी है वो लगा करके समझाया था। क्वेश्चंस के लेवल क्या ऐसे ही रहेंगे, सवाल अब ये है तो बच्चे लेवल ऐसा नहीं रहने वाला है। पहले आप अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर लीजिए कि आप business maths में कैसे यूज करते हैं, फिर जब मैं आपको प्रीवियस ईयर टेन ईयर से करवाऊंगा तो आप, आप इस बात के इंपॉर्टेंस को समझ पाएंगे कि पेपर में कौन-कौन से सवाल कब कैसे आए हैं, तब आप वहां पर और चीजों को सीख पाएंगे। ठीक है बच्चे, ये क्लियर है आपको, कोई डाउट? अब आपसे सवाल क्या पूछ रहा है, the marginal revenue when x equals to five, the marginal revenue when x equals to five. Third question, M R at आपके पास में एक्स इक्वल्स टू फाइव। बस कुछ नहीं करना आपको, आपके पास में क्या है, एक एम आर की वैल्यू है ना ट्वेंटी माइनस एक्स, तो बस ट्वेंटी माइनस एक्स की वैल्यू पाँच रख देना है और आपके पास में पंद्रह इसका आंसर है। ठीक है, हाँ जी। अब बात करते हैं हम किसकी, the actual revenue of the sixth unit, fourth की actual revenue of sixth unit. तो आप क्या करें कि आप सबसे पहले, अ, एक्चुअल रेवेन्यू सिक्स, तो टोटल रेवेन्यू किसका, सिक्स यूनिट का, टी आर आप निकालेंगे किसका, सिक्स यूनिट का, और आप एम आर और टी आर ही आप निकालेंगे किसका, इससे एक कम फाइव यूनिट का माइनस कर देंगे बस। तो चलिए, अगर आपके पास में फंक्शन क्या, टोटल रेवेन्यू फंक्शन क्या है, R X equals to R X, X मतलब कि छः यूनिट, तो ट्वेंटी एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू। क्लियर है? तो आपके पास में सिक्स यूनिट का क्या आया, एक सौ बीस माइनस छत्तीस डिवाइडेड बाई दो, अट्ठारह। तो आर हमारे पास में सिक्स यूनिट का क्या जाएगा, एक सौ बीस में अट्ठारह गया, एक सौ दो। और इसी तरीके से मैं, मुझे क्या निकालना है, T R of fifth unit, तो आर मैं निकालूंगा फिफ्थ यूनिट का, तो कैसे निकालूंगा, वही टीन ट्वेंटी, अब आपके पास में एक्स फाइव, फाइव स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू, सॉल्व करूंगा हंड्रेड माइनस पच्चीस बटा दो तो साढ़े बारह, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो सॉल्व करूंगा eighty seven point five this one. अब मेरे पास में डिफरेंस ले, लेंगे इसका हम, दिस वन और दिस वन, इसका अगर आप बच्चे डिफरेंस लेंगे तो डिफरेंस क्या आपके पास में आएगा, तो सबसे पहले साढ़े बारह और दो साढ़े चौदह पॉइंट फाइव दिस वन। क्लियर आपके, क्लियर है बच्चे, फोर्टीन पॉइंट फाइव। तो उम्मीद करता हूं कि आपको रेवेन्यू कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, जरा इस क्वेश्चन को आप करेंगे। देखो बच्चे, अब आपके पास में, अ, suppose that the demand function for a goods product is given by P equals to, demand function है P equals to A क्या है, कोई कांस्टेंट नंबर है, B क्या है, कोई कांस्टेंट नंबर है, चार पांच सात आठ नौ दस ऐसे कोई काउंटिंग होती है वैसे ही है, X क्या है, क्वांटिटी है। ठीक है बच्चे, तो प्राइस तो आपके पास में है, आपके पास में X की वैल्यू कितनी होगी, तो P में से A माइनस हो जाएगा, क्लियर है, और ये माइनस का साइन मैं करके दिखाता हूँ, कुछ बच्चों की डायरेक्ट नहीं कर पाएंगे तो उसके लिए देख लीजिएगा। चलिए क्या पूछा था, टोटल रेवेन्यू फंक्शन, तो टी आर, तो T R equals to first का आंसर निकाल रहे हैं, प्राइस इनटू क्वांटिटी। प्राइस तो मेरे पास में है बट क्वांटिटी, क्वांटिटी है मेरे पास में, क्वांटिटी ऑलवेज एक्स होता है, प्राइस भी मेरे पास में यहाँ पर है, तो प्राइस क्या है मेरे पास में, A minus B X into quantity क्या है, एक्स, तो टी आर, तो T R equals to A X minus B X square, और ए और बी क्या है, कांस्टेंट नंबर, चार पांच सात नंबर कोई गिनती वैसा। पहला का आंसर ये है। तो the average revenue of function, second एवरेज रिवेन्यू क्या होता है बच्चे? Total revenue divided by quantity. तो आपके पास में एवरेज रिवेन्यू, तो टोटल रिवेन्यू आपके पास में है यहाँ पर A X minus B X square upon quantity. Quantity basically आपका एक्स होता है, तो एवरेज रिवेन्यू क्या आएगा आपके पास में, एक्स से डिवाइड करोगे तो A minus B X. Clear है बच्चे? और आपको मैंने बत-, यहाँ पर देखिएगा आपका जो प्राइस फंक्शन है और जो आपका एवरेज रिवेन्यू है दोनों क्या बराबर है, और होते ही बराबर हैं। बताया था मैंने पीछे थ्योरी में, प्राइस और एवरेज रिवेन्यू बराबर होते हैं चाहे मार्केट कोई सी भी हो। और आगे आपके पास में क्या है, आ, the marginal revenue function M R, तो एम आर निकालना है आपने अब। तो एम आर क्या होता है बच्चे, डेरिवेटिव आपको लेना है डी अपॉन डी एक्स, किसका लेना है आपको, टोटल रिवेन्यू का लेना है, ठीक है। तो आपके पास में M R equals to D upon D X, total revenue क्या है आपके पास में, A X minus B X square. तो आप घबराना मत ए बी से, जैसे गिनती कोई होती है चार पाँच सात, उसी की जगह ए और बी नाम दे दिया इसने, तो उसको देख करके पैनिक नहीं होना अननेसेसरी। अगर आप हो रहे हैं तो पैनिक, तो आप वो अननेसेसरी पैनिक है। अब डेरिवेटिव लेंगे ए एक्स, तो एक कांस्टेंट नंबर है, तो कांस्टेंट नंबर के साथ तो कोई वेरिएबल हो, आपका एक्स होगा तो क्या होगा, एक्स, तो ए रह जाएगा, कांस्टेंट नंबर का तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो आपके पास में ये टू नीचे आ जाएगा, तो माइनस टू बी एक्स हो जाएगा, दिस वन। बस यही करना था आपके पास। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? चलिए फिर जरा इस क्वेश्चन को करेंगे। A firms know that the demand function for a one, हाँ जी, a firm knows that the demand function for a one of its products is a linear. It also knows that it can be the thousand units when the price is the four per unit, and it can sell five, fifteen hundred units when the price is two a unit. जब प्राइस डाउन हो जाता है तो वो ज़्यादा यूनिट बेच पाता है। Determine the demand function, the, uh, total revenue function, the average revenue function and the marginal revenue function. चलिए जरा इस क्वेश्चन करें, अच्छा और यूनिक क्वेश्चन है आपका। डन बच्चों, देखिएगा जरा इस क्वेश्चन को जरा देखें।
हेलो, ठीक, देखिए डन। देखिए बच्चे, आपके पास में बेसिकली, अ, डिमांड फंक्शन क्या होता है आपके पास में, तो आपके पास में प्राइस डिमांड, अ, फंक्शन आपके पास में होता है कि प्राइस इक्वल्स टू कोई एक कांस्टेंट नंबर और प्लस कोई दूसरा कांस्टेंट नंबर एंड क्वांटिटी। तो सबसे पहले कह रहा है कि जब प्राइस दो रुपये है तो ए तो पता नहीं मुझे, बी भी नहीं पता, लेकिन क्वांटिटी कितनी मैं बेच पा रहा हूँ, सॉरी प्राइस जब चार रुपये है तो मुझे ए नहीं पता, मुझे बी नहीं पता, बट क्वांटिटी मैं कितनी बेच पा रहा हूँ, वन थाउजेंड में यूनिट्स बेच पा रहा हूँ। तो यहाँ पर फोर इक्वल्स टू मेरे पास में क्या आ गया, आप ए प्लस वन थाउजेंड बी। और उसके बाद क्या कहता है, उसके बाद ये कह रहा है आपसे कि जब प्राइस आपके पास में, जब प्राइस आपका दो रुपये हो जा रहा है तो आपके पास में ए प्लस आपके पास में बी और कितने यूनिट बेच पा रहे हो आप, फिफ्टीन हंड्रेड यूनिट बेच पा रहे हो। तो आपके पास में यहाँ पर हो गया two equals to A plus fifteen hundred B. तो आपके पास में दो इक्वेशंस आपको देखने को मिल रहे हैं, एक इक्वेशन ये हो गया आपके पास में और एक इक्वेशन आपके पास में ये हो गया, दो इक्वेशन। अब आप एलिमिनेशन मेथड्स के हेल्प से आप दोनों इक्वेशंस की आप वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे, उसको देखिएगा। क्या आपके पास में ए प्लस वन थाउजेंड बी, ठीक है, इक्वल्स टू टू, और एक आपके पास में क्या है, equals to four, and A plus fifteen hundred B equals to two. अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो साइन चेंज करेंगे, प्लस का है तो क्या करेंगे इसको आप माइनस का, प्लस का है तो माइनस का, प्लस का है तो माइनस का। आप सॉल्व करेंगे अगर आप इसको तो ये तो आपका कट गया, तो क्या आपके बचा minus five hundred B equals to two and B equals to minus one upon two fifty, ये बचेगा। क्लियर है? और अगर आप किसी भी एक वेरिएबल में आप इस वैल्यू को रख दें, फॉर एग्जाम्पल आपके पास में A plus one thousand B equals to, किसी में भी रख सकते हैं आप, तो ए प्लस वन थाउजेंड और बी की वैल्यू क्या है minus two fifty equals to four. आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास में दो और ये आपके पास में चार, तो क्या आपके पास में आया ए इक्वल्स टू ये माइनस चार हो जाएगा, हो जाएगा आपके पास में ये प्लस का चार, आठ। तो आपके पास में क्या बना फंक्शन, तो प्राइस इक्वल्स टू ए की वैल्यू क्या निकाल के लाए हो आप एट प्लस बी, बी की वैल्यू क्या लेकर के आप आए हो minus one two fifty क्लियर है ना? बी, और ये क्या हो गया? एक्स, दिस वन। ये क्या हो गया आपके पास में? फंक्शन हो गया। तो demand function and the total revenue function, total revenue function कैसे निकालोगे अब आप? टी आर। तो टी आर कैसे कैलकुलेट होगा? तो टी आर का फॉर्मूला आप जानते हैं क्या? प्राइस इनटू क्वांटिटी। तो टी आर बच्चे क्या आएगा आपके पास में? Eight x minus x square by two fifty. और क्या पूछा है? The average revenue function, fourth point. ये सेकंड का आपका आंसर था, the average revenue function, third average revenue. तो क्या आएगा आपके पास में? T R average revenue. Average revenue क्या होता है बच्चे? टी आर अपॉन क्वांटिटी। तो बेसिकली आपके पास में eight x minus x square upon two fifty and divided by quantity. जब आप क्वांटिटी से डिवाइड करेंगे इसको तो आपके पास में A R equals to X divide करेंगे आठ माइनस आपके पास में एक्स अपॉन टू फिफ्टी के प्राइस के इक्वल ही होता है। क्लियर है बच्चे? और अगर आप सॉल्व करेंगे यहाँ पर आप मार्जिनल रेवेन्यू फंक्शन, तो टोटल रेवेन्यू का आप डेरिवेटिव ले लेंगे तो आठ minus x upon one twenty five आपका हो जाएगा। ए एक कांस्टेंट नंबर होता है विद रिस्पेक्ट टू क्वांटिटी, ये फिक्स है कि आपके पास में डिमांड फंक्शन का आपके पास में ये एक फॉर्मूला रहता है, ये फिक्स है। हम्म, क्लियर है? तो मार्जिनल रेवेन्यू निकाल लोगे ना इसमें। अब यहाँ पर आप मेन्यू, हाँ बिल्कुल सही, ये eight minus two x upon two fifty नहीं बच्चे, अगर आप इसका डेरिवेटिव लोगे टोटल रेवेन्यू का दिस वन, तो ये आपके पास, हाँ इसका आपके पास इसका डेरिवेटिव ले लेंगे तो टू एक्स है ना, तो ठीक है, टू एक्स एक्स काट दोगे तो वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, x minus x upon one twenty five, ठीक है, eight minus two x upon two twenty, सही है साहिल, क्योंकि टू से टू, टू फिफ्टी आप काट दें, वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा डिनोमिनेटर में। क्लियर है? अब नेक्स्ट क्लासेस में मैं नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। मिलते हैं बच्चे फिर नेक्स्ट क्लासेस में।
बच्चे आपके पास में revenue function A plus B X, आपके पास में डिमांड फंक्शन का फॉर्मूला होता है P equals to A plus B X, और नेक्स्ट क्लासेस में इसको मैं आपको और एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है।